हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to Success Classes Technical Education. मेरा नाम है इज़ान अब्दुल्ला और मैं सबसे पहले आप लोगों को अपना इंट्रोडक्शन देता हूँ। Currently I am working as a software developer and I am doing PhD in computer science engineering. मुझे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से इंटरेस्ट कैसे बना, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहता हूँ। सब लोग बीटेक के फर्स्ट ईयर में जाते हैं, तो फर्स्ट ईयर में जब मैंने एडमिशन लिया तो मुझे ये नहीं पता था कि कंप्यूटर साइंस क्या होता है, क्या चीज़ है, किस बला का नाम है कंप्यूटर साइंस। तो कंप्यूटर साइंस की जो शुरुआत हुई मेरी, मैं गया कॉलेज, कॉलेज में जाके देखा कुछ नहीं मालूम कि क्या चीज़ है कंप्यूटर साइंस। फिर एक सब्जेक्ट आया, उसे कहते थे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। उस टाइम पर सब्जेक्ट का नाम था प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। सब्जेक्ट हर साल यही रहता है, हर साल इसका नाम चेंज हो जाता है। पढ़ाना शुरू किया प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, मैंने पढ़ना शुरू किया तो उसमें क्या हुआ, अलग अलग चीज़ें, ए कोड, अलग अलग चीज़ें नई मेरे लिए, क्योंकि मैं कभी कंप्यूटर साइंस का नाम ही नहीं सुना था। तो ये जो सब्जेक्ट है ना, ये आपका कोर सब्जेक्ट है। अगर आप किसी भी इंडस्ट्री में as a computer science engineer job करोगे तो आपकी जो शुरुआत होगी वो कोडिंग से होगी। क्वेश्चंस आपसे कोडिंग से ही रिलेटेड पूछे जाएंगे। तो ए के टी यू ने एक सब्जेक्ट वो ही है, उसका नाम चेंज कर दिया और उसका नाम कर दिया प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग। अच्छा, आपसे मैं एक सिंपल चीज पूछता हूँ, आपको एक छोटी सी प्रॉब्लम आई, प्रॉब्लम क्या आई, आपके पास एक पेन था, उस पेन की क्या हो गई, रिफिल खत्म हो गई बीच एग्जाम में। आप इस अपने बोर्ड का एग्जाम लिख रहे हो, मैथ का या साइंस का या फिजिक्स का, और आपकी क्या हो गई, रिफिल खत्म हो गई। तो आप क्या करोगे? जाहिर सी बात है आप लोग ये करोगे कि एक रिफिल दूसरी लोगे, डाल दोगे, या फिर एक दूसरा पेन उठाओगे, वो यूज करना शुरू कर दोगे। सपोज करो आपके पास दूसरा पेन भी नहीं है, अब क्या करोगे? कुछ ऑप्शन तो होगा ना। फिर क्या कहोगे आप, वहां पे जो इन्विजिलेटर होगा उससे कहोगे कि सर मुझे एक पेन दे दीजिए, यही कहोगे ना। तो इसी तरीके से क्या होती है, प्रॉब्लम्स होती हैं। अब हर प्रॉब्लम का क्या होता है, सॉल्यूशन होता है। अब बंदा क्या करता है, एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने का हजार तरीके होते हैं। जैसे मैंने क्या कहा, आपका पेन था, अब पेन का क्या हुआ, पेन की रिफिल खत्म हो गई। अब जब पेन की रिफिल खत्म हो गई तो आपने क्या क्या सॉल्यूशन ढूंढे। सबसे पहले अपने पास देखा कि तो कोई दूसरा पेन है या नहीं है, एक सॉल्यूशन। दूसरा सॉल्यूशन क्या मिला कि इन्विजिलेटर से पूछा पेन है या नहीं है, तीसरा सॉल्यूशन। तीसरा सॉल्यूशन ये हुआ कि आपने अपने पास वाले से पूछा पेन है या नहीं है। जब आपके तीनों में से कोई भी चीज़ नहीं चली तो आपने क्या किया, टीचर से आस्क किया मुझे बाहर जाकर पेन ला दो या किसी और से पेन ला दो। तो क्या हुई, प्रॉब्लम्स हुई। प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, अब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के क्या होते हैं, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, तरीके। तरीके ही तो बताया मैंने आपको, चार तरीके। तो इस सब्जेक्ट का नाम क्या है, प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो जैसे आपके वो थे, इसी तरीके से उसे प्रोग्रामिंग के जरिए हम कैसे समझे, आज हमारे सब्जेक्ट की शुरुआत होगी।
सब्जेक्ट का नाम आप समझ गए, Programming for Problem Solving. अब सबसे पहले हम समझते हैं कंप्यूटर क्या होता है। बहुत से लोगों के लिए नया होगा भाई, कंप्यूटर है क्या? आजकल हम सब यूट्यूब हर चीज का यूज कर रहे हैं, बट कंप्यूटर है क्या? कंप्यूटर की फुल फॉर्म है commonly operating machine. Commonly operating machine particularly used for technical engineering result. समझ गए? मैं आपके बता देता हूं दोबारा, commonly operating machine particularly used for technical engineering result. अब इस सब्जेक्ट में आपके सामने क्या होगा, पांच यूनिट आएंगी। कितनी यूनिट आएंगी? पांच यूनिट। अब पांच यूनिट को हम कैसे कैसे करेंगे उसका एक तरीका है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप ये वीडियो जो देख रहे हैं Success Classes Technical Education पर देख रहे हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। चलिए अब हम देखते हैं सबसे पहले पहली यूनिट में क्या होगा। कोडिंग क्या होती है? कोडिंग बहुत आसान चीज है। अगर मैं आप लोगों के सामने ये लिख दूं दो प्लस दो इज इक्वल टू चार, ये मैंने आपके सामने सिंपल पेन से लिख दिया। अब कंप्यूटर क्या होता है? कंप्यूटर क्या समझता है? दो भाषा समझता है। किस चीज की भाषा समझता है? जीरो और वन। हर चीज को उसने क्या किया, जीरो और वन में कन्वर्ट कर दिया और उसकी भाषा समझ रहा है। आप लोगों को दिख रहा होगा। अब कंप्यूटर को अगर दो प्लस दो चार करना है तो कैसे करेगा? पहले मैं आपको एक सिंपल सा बताता हूँ। कंप्यूटर क्या लेता है, हर चीज को वेरिएबल्स में डिक्लेयर करता है। किसमें डिक्लेयर करता है? वेरिएबल्स में। आगे जाके हम समझेंगे कि वेरिएबल्स कैसे बनते हैं, कहाँ से आते हैं, क्या होता है। ये सब चीजें हम अपने आने वाले जो हमारी नई क्लासेस होंगी, मतलब नए चैप्टर्स होंगे, उसमें हम समझेंगे। ठीक है, तो ये दो प्लस दो चार आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। कंप्यूटर ऐसे कैसे करेगा दो प्लस दो चार को? वो क्या करेगा, ए नाम का एक वेरिएबल बनाएगा, उसमें क्या डाल देगा, दो डाल देगा। फिर क्या करेगा, बी नाम का एक वेरिएबल बनाएगा, उसमें क्या डाल देगा, दो डाल देगा। फिर क्या करेगा, सी नाम का एक वेरिएबल बनाएगा और उसमें क्या कर देगा, ए प्लस दो कर देगा। मगर आपको तब भी नहीं दिखाएगा। उसके बाद हमें एक कमांड चलानी पड़ेगी जो किसकी होगी, प्रिंट की होगी। तो ये क्या कर देगा, सी को प्रिंट कर देगा। अब आप लोग कहोगे सर इतनी बड़ी आफत, हम तो अच्छा खासा दो प्लस दो चार लिख देते, इससे हो जाता। मगर आप ये देखो, इसने जो ये तरीका बनाया, आने वाले टाइम में आप इसके अंदर ए और बी के अंदर कोई भी डाल सकते हैं। मैं फॉर एग्जाम्पल दो करोड़ डाल रहा हूं और इसमें डाल रहा हूं two point one zero zero zero. एक के अंदर तो दो करोड़ रुपए डाल दिया और एक के अंदर डाल दिया two point one zero zero. इसे ऐड करने में आपको कितनी दिक्कत आएगी? दिक्कत आएगी ना। और अगर आप इसकी हेल्प से ऐड करोगे तो कंप्यूटर की, कंप्यूटर कर देगा। तो अब हम चलते हैं एक एक यूनिट को हम देखते हैं कि कैसे किस यूनिट में हम क्या क्या पढ़ेंगे, क्या क्या होगा। सबसे पहले फर्स्ट यूनिट पर चलते हैं। फर्स्ट यूनिट, यूनिट फर्स्ट क्या है? Introduction to components of a computer system. Components of a computer system. आपकी पूरी बॉडी को कौन चला रहा?
भाई हम खड़े हैं, मैं खड़ा हूं, मेरी बॉडी को कौन चला रहा? चार चीजें चला रही मेरी बॉडी को। चार चीजों में सबसे पहला किसका काम है? दिमाग, दूसरा दिल, तीसरा लंग्स और चौथी चीज किडनी। अगर ये चारों चीजें काम कर रही हैं, मेरी बॉडी का कोई भी हिस्सा रुक जाए, ठीक है भाई, चार चीजों के अलावा मेरी बॉडी का कोई भी हिस्सा रुक जाए काम करती रहेगी। मेरी आंखें खराब हो जाए काम करेगी, मेरा मुंह बोलना बंद कर दे काम करेगी, मेरे हाथ चलने बंद हो जाए काम करेगी, पैर चलने बंद हो जाए काम करेगी। मगर अगर इन चारों चीजों में, पहली क्या बताइए आपको? दिमाग, जिसे हम क्या कहते हैं इंग्लिश में ब्रेन, दूसरी क्या है? हार्ट, तीसरा क्या है? लंग्स, और चौथा क्या बताया आपको? किडनी। अगर इन चारों में से मेरी कोई भी चीज रुक जाती है तो क्या हो जाता है? काम करना मेरी बॉडी बंद कर देगी। अब सर आपने ये तो बता दिया, अब ये है क्या? तो सब्जेक्ट का नाम क्या है? Introduction to components of a computer system. जैसे ही मेरी बॉडी के ये जो चार कंपोनेंट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे ही कंप्यूटर के अंदर क्या होता है, चार कंपोनेंट जो होते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए अब हम उन कंपोनेंट्स पे फोकस करते हैं। पहला कंपोनेंट क्या बताया इसने? Memory, processor, IO devices, storage, operating system, concept of assembler, compiler, interpreter, loader and linker. ये बॉडी के सारे हिस्से बता दिए। अब इसे मैं आपको याद कराता हूं बॉडी के हिस्सों से। सबसे पहली चीज मैंने आपसे क्या बोला? दिमाग। दिमाग बोला ना, ब्रेन। तो जब मेमोरी होती है, मेमोरी को कंप्यूटर कैसे ट्रीट करता है? ब्रेन के तरीके से ट्रीट। कैसे ट्रीट करता है? ब्रेन के तरीके से। अब प्रोसेसर, हमारी बॉडी में खून कौन पहुंचा रहा? हार्ट पहुंचा रहा ना भाई। मेरी बॉडी में तो खून जो जा रहा है, मेरी बॉडी के हर हिस्से में जो जा रहा है खून के जरिए ऑक्सीजन, वो कौन पहुंचा रहा? हार्ट। तो इसी तरीके से जो प्रोसेसर होता है वो काम करता है कंप्यूटर का हार्ट। ठीक है दोस्तों, अब आता है थर्ड चीज पे, input output device. Input output device क्या है? लंग्स। थर्ड चीज क्या बताई थी मैंने आपको? लंग्स। सांस ले रहा हूं, सांस छोड़ रहा हूं। आज मैं खाना नहीं खाऊं मैं जिंदा रह लूंगा, कल को नहीं खाना है कल रह लूंगा, दो दिन रह सकता हूं, ढाई दिन रह सकता हूं। मगर आप देखो ये क्या है, तीसरी चीज इनपुट आउटपुट। इनपुट आउटपुट क्या हो रहा? लंग्स ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं। इसी तरीके से तीसरी चीज कंप्यूटर के लिए क्या होती है? इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। अब चौथी चीज आती है स्टोरेज। अब आप कहेंगे सर आपने दिमाग बता दिया, हमारी जो दिमाग है, दिमाग क्या करता है? स्टोरेज करता है। अब आपके सामने मैं एक बहुत गर्म, बहुत ज्यादा गर्म पानी लेकर आया। अब आप जैसे ही छूते हो आपका एकदम हाथ पीछे हटता। गर्म पानी को रखा है, गर्म पानी को छूओगे एकदम हाथ क्या होगा? पीछे हटेगा। तो दिमाग जो होता है, दिमाग क्या करता है? स्लो काम करता है।
तो इसलिए क्या होता है, एक चीज होती है बॉडी में जिसे हम कहते हैं नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम क्या करता है, एकदम काम करता है, जैसे आप छूओगे एकदम पीछे भागेगा। तो इसी तरीके से ये जो मेमोरी है और स्टोरेज है, ये है तो एक ही चीज का हिस्सा, बट अलग-अलग पार्ट में बटा दिया। जहां पर हमें चाहिए बहुत सारा डेटा स्टोर करने का, तो वहां क्या यूज करेंगे हम, स्टोरेज। बट वहां जहां हमें चाहिए करंट चीज, तो वहां यूज करेंगे मेमोरी। आसान भाषा में समझ, एग्जाम है आज मैं रट के जाऊंगा, रात में पढ़ूंगा एक रात में, तो क्या होगा, दो चीज होगी। एक होगी मुझे मेरा नाम याद है, मुझे मेरे माँ बाप का नाम याद है और मुझे सब याद है, तो ये क्या है मेरी, ये चीजें रखी है मेरी स्टोरेज में। अब आ गई दूसरा मेमोरी में। मेमोरी में क्या होता है, करंट चीजें रखी जाती है। क्या रखी जाती है, जो बिल्कुल करंट हो। ठीक है दोस्तों, ये चार वर्ड आपको क्लियर हो गए होंगे। पांचवी चीज है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होते हैं, मैं क्या हूं, एक लड़का हूं, क्या कहोगे, बॉय कह सकते हो, ठीक है। एक लड़की होती तो वो क्या है, गर्ल है। मैन हो सकता है, वुमेन हो सकता है, किड हो सकता है, चिल्ड्रन में गर्ल बॉय हो सकता है। हजारों तरीके से क्या क्या इंसान को बांट दिया। जानवर हो सकती है, कुत्ता, बिल्ली, शेर, हाथी, घोड़ा, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारे क्या है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम, अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम है। मेनली कंप्यूटर साइंस में हम तीन ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपको बेफिक्र रहो, पूरा खुल के बताया जाएगा, मगर पहले सुन लो क्या क्या होते हैं। सबसे पहला ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे हम कहते हैं विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या होता है, विंडोज। दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम उसे कहते हैं मैकिंटोश ऑपरेटिंग सिस्टम। अमीर लोगों का सिस्टम कह लो, समझ लो मैक, एप्पल, तो उसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे कहा जाए मैकिंटोश ऑपरेटिंग सिस्टम। अब तीसरा ऑपरेटिंग सिस्टम आता है सर, तीसरा ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसका भी तो कुछ नाम होगा। तीसरा होता है लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लिनक्स। कहने को और भी होता है, उबंटू कह लो, हजार कह लो, बट तीन जो है ये मेजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके बारे में भी हम इस यूनिट में ध्यान से पढ़ेंगे क्या क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब ऊपर वाले ने क्या किया, इंसान को जब बनाया, दिमाग डाल दिया, दिल डाल दिया, लंग्स डाल दिया, किडनी डाल दी। अब इन सारी चारों चीजों को क्या करना है दोस्तों, बताओ, इन सारी चीजों को स्टूडेंट्स क्या करना है? ये काम तो सारे मिलके कर रहे हैं ना। मेरा दिल रुक जाए तो मेरा दिमाग काम करेगा? नहीं करेगा। मेरे किडनी काम करेगी? नहीं करेगा। मेरे लंग्स काम करेंगे? नहीं करेगा। तो इन सबको क्या किया, एक साथ जोड़ दिया। जोड़ दिया मतलब कंबाइन कर दिया। तो इसी में समझेंगे हम कंसेप्ट्स ऑफ। फिर दूसरी चीज आई कंपाइलर और इंटरप्रेटर। दो चीजें होती, उसने क्या कर दिया, सब चीजों को जोड़ दिया। अब सब चीजों को जब जोड़ दिया, आप एक चीज बनाते हो, एक गाड़ी बनाओगे, गाड़ी के लिए क्या चाहिए, इंजन चाहिए, पहिए चाहिए, सबको जोड़ दोगे। जोड़ दिया, जोड़ने के बाद क्या करोगे, उसे चला के भी तो देखोगे चल रही नहीं। तो डॉक्टर भी क्या करते हैं, ऐसी ऊपर वाले ने सब चीजों को जोड़ तो दिया, उसे चेक कर लिया, जोड़ने के बाद कंपाइलर की हेल्प से फिर क्या किया, उसे इंटरप्रेट करके देखा। इंटरप्रेट कहते हैं चलाकर देखा। फिर जब चलने लगी तो उसे लोड कर दिया और उसे फिर क्या कर दिया, लिंक कर दिया। अब अगली चीज जो मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उसे कहते हैं आइडिया ऑफ एल्गोरिथम। क्या है ये? सेकंड टॉपिक है आइडिया ऑफ एल्गोरिथम। क्या होता है आइडिया ऑफ एल्गोरिथम, थोड़ा समझाओ, समझने की कोशिश करता हूँ, बढ़िया करके समझाता हूँ। एल्गोरिथम किसी भी चीज को करने का तरीका, steps of doing a thing is known as algorithm. For example, सुबह उठकर आपकी पूरी दिनचर्या, ये क्या है, एक एल्गोरिथम है। सुबह उठकर बंदा क्या करता है, सबसे पहले पहले फ्रेश होगा, फ्रेश होने के बाद क्या करेगा, नाश्ता करेगा, नाश्ते के बाद क्या करेगा, नहाएगा, या तो पहले नहा लेगा या बाद में नहा लेगा। हम इंजीनियर लोग हैं तो इंजीनियर लोग भाई नहाते भी हैं नहीं भी नहाते, मर्जी, अपनी मर्जी का मालिक होते हैं। तो क्या है, अलग अलग तरीका है। फिर क्या एक फ्लो चार्ट बना हुआ है, हर चीज को करने का तरीका है। अगर मैं आप लोगों के सामने आपकी दिनचर्या का एक चार्ट बनाऊं, जरा एक मिनट रफ कर देते हैं, क्या है पूरा वर्ड। तो दोस्तों क्या समझ रहे थे हम, फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट क्या होता है कि भाई आपने सबने अपना बोर्ड दिया, फर्स्ट ईयर है, फर्स्ट ईयर में एंजॉय भी करते हैं, फर्स्ट ईयर है, मगर थोड़ा सा समझते भी हैं चीज़ों को, क्योंकि फर्स्ट ईयर में आपका जो है ना कोर, कपिल शर्मा में एक दादी आती थी, उनका डायलॉग क्या था, वो डायलॉग फेमस रखो। क्या डायलॉग था कि बिल्डिंग चाहे भले ही पुरानी हो जाए, बुनियादें क्या होनी चाहिए, मजबूत होनी चाहिए। अगर बुनियादें मजबूत है तो आगे भी चलते रहोगे। तो क्या है, बेस स्ट्रॉन्ग कर लो, सब्जेक्ट में पकड़ हो जाएगी, बेस स्ट्रांग होना चाहिए। तो इसलिए मैं सबसे ज़्यादा फोकस जो कर रहा हूँ बेस में कर रहा हूँ। सबसे पहले बेस क्या होता है, सिलेबस होता है। सिलेबस के बारे में नॉलेज हो गई तो सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज हो जाएगी। अब क्या समझा रहा था मैं आपको, रिप्रेजेंटेशन ऑफ एल्गोरिथम। कुछ नहीं है, रिप्रेजेंट करने का तरीका, अपने आप को रिप्रेजेंट करने का। मैं कॉलेज जाऊंगा तो क्या होऊंगा, तैयार वैयार होकर do V O लगा के बाइक से जाऊंगा या कार से जाऊंगा या बस से जाऊंगा, किसी भी चीज़ से जाऊंगा, अपने आप को रिप्रेजेंट करूंगा जाके कॉलेज में। इसी तरीके से क्या होता है, फ्लो चार्ट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट समझने की कोशिश करो, क्या हो सकता है फ्लो चार्ट, तरीका चार्ट बनाने का। फ्लो चार्ट, अब फ्लो क्या है, फॉर एग्जाम्पल एक मैं यहाँ पर एक बॉक्स बना, इसमें क्या है, चीज का आना और चीज का जाना, इसका पूरा फ्लो। फॉर एग्जाम्पल मैं रहता हूँ इस लोकेशन, यहाँ पर क्या है, मेरा कॉलेज है, यहाँ मुझे जाना है, तो सबसे पहले क्या करूँगा, मैं अपने घर से निकलूँ, ऑटो बाइक या कार जो भी है, वे ऑफ ट्रैवलिंग लूँ। वे ऑफ ट्रैवलिंग से क्या जाऊँगा, यहाँ से घूम के ऐसे जाके ऐसे कॉलेज जाऊँगा। इंजीनियर हूँ, डायरेक्ट ऐसे तो जाऊँगा नहीं, ऐसे जाके जाऊँगा, ठीक है। तो इस तरीके को एक चार्ट के जरिए बनाना, गूगल मैप, इसी तरीके से फ्लो चार्ट है। फ्लो चार्ट हम टॉपिक डिस्क्रिप्शन में जब हम चैप्टर पढ़ेंगे तो आप समझेंगे। उसके बाद अगला topic pseudo code. Pseudo code बहुत आसान टॉपिक है, कुछ नहीं है इसमें। स्यूडो कोड्स में क्या है, आप कोड के जरिए, फॉर एग्जाम्पल एक एल्गोरिथम लैंग्वेज में आप लिखोगे स्यूडो कोड, जब पढ़ाऊंगा तब समझ। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या है, विद एग्जाम्पल्स। हम एग्जाम्पल्स के साथ देखें कैसे कैसे स्यूडो कोड होते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक क्या है, एल्गोरिथम्स टू प्रोग्राम। अब भाई कोई तरीका है, अब मुझे ये पता है अगर खड़ी है मैं लेके बैठ जाऊँ कि रोज़ मुझे क्या करना है, दस बजे घंटा बजाना या ग्यारह बजे घंटा बजाना, दस बजे दस घंटे, ग्यारह बजे ग्यारह घंटे, तो मैं क्या करूँगा, एक आदमी की ड्यूटी लगा दूंगा कि भाई तो ये दस बजे दस घंटे बजानी, ग्यारह बजे ग्यारह बजानी, बारह बजे बारह, एक बजे एक, ऐसे बजानी घंटे। तो ये रोज़ का काम है तो वो थक जाएगा और मेरा क्या होगा, लेबर ज़्यादा यूज़ होगी। अगर मैंने उसका एक कोड लिख दिया, बता दिया, इफ एक लूप बना के, चलो कोड जब करेंगे तब समझाऊंगा ये चीज़, कि फॉर लूप के जरिए कोड बना दिया जिसमें सारी चीज़ें लिखी हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, फ़ायदा हो जाएगा ना, समझे इतनी बात। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है, प्रोग्रामिंग बेसिक्स। मैंने क्या कहा था, बुनियादें मजबूत, बिल्डिंग तो बननी जाए। इसमें क्या पढ़ेंगे हम, प्रोग्राम के बेसिक्स पढ़ेंगे, ऊप्स कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, कंपोनेंट्स ऑफ सी लैंग्वेज पढ़ेंगे, इनपुट आउटपुट ऑपरेशन पढ़ेंगे। टेंशन ना लो, जब पढ़ाऊंगा तो ऐसा पढ़ाऊंगा कि कभी नहीं भूलोगे, क्योंकि तीन सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिसमें बैक आने के चांसेस होते हैं फर्स्ट ईयर में। आपको भी बता देता हूँ, देखो भाई बैक से डरना नहीं है, मगर तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें बैक आने के चांसेस रहते हैं। पहला इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स फर्स्ट, मेरी भी आई थी। दूसरा इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, तीसरा कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग। जो लोग आईटी फील्ड से मैं अपने आप का करियर बनाना चाहते हैं उन लोगों के लिए सब्जेक्ट थोड़ा आसान होगा, मगर जो लोग नॉन आईटी फील्ड से हैं वो ये सब्जेक्ट देख के डरे नहीं भाई, अगर डर गए तो नहीं होगा। और सब्जेक्ट इतना आसान है कि मैंने अपने कॉलेज में देखा है मैकेनिकल के और इलेक्ट्रिकल के बंदे कंप्यूटर साइंस में नौकरी कर रहे हैं। वक्त का कुछ नहीं पता, किसी पे भी आ सकता है, और आने वाले टाइम में एआई की हेल्प से इंप्लीमेंट होना है हर जगह कंप्यूटर साइंस। ठीक है भाई, फर्स्ट यूनिट समझ आ गई। फर्स्ट यूनिट में हम ये ये चीज़ें पढ़ेंगे। चलो अब सेकंड यूनिट देखते हैं। सेकंड यूनिट में क्या है, अर्थमेटिक एक्सप्रेशंस एंड प्रेसिडेंस। अब भाई कंप्यूटर को क्या बताया था, जीरो और वन की लैंग्वेज समझता है, तो सारी चीज़ों किससे समझेगा, अर्थमेटिक एक्सप्रेशन से। तो इसमें हम पढ़ेंगे अर्थमेटिक एक्सप्रेशंस के बारे में, कैसे कैसे अर्थमेटिक एक्सप्रेशन और कंडीशनल ब्रांचिंग, स्विच स्टेटमेंट। भाई स्विच स्टेटमेंट क्या होता है सर, ये तो बहुत डर सा लग रहा, स्विच नाम क्या है? कुछ नहीं है स्विच। स्विच क्या है, चार कंडीशन लिखी है, उन चारों पे मैंने स्विच लगा दिया। फॉर एग्जाम्पल मैं हूँ, मैं यहाँ जॉब कर रहा या फिर मैं यहाँ पढ़ा रहा, तो क्या है, एक कंडीशन मेरी स्विच की हो गई। अब वो क्या हो सकती है, दूसरी कंडीशन भी हो सकती है स्विच की, कुछ भी हो सकता है भाई। स्विच अगर लिखा है ये वर्ल्ड स्विच। तो स्विच में क्या हो सकता है? जॉब स्विच करना, सबसे बड़ी बात। भाई क्या है, बंदा मुझे नॉलेज है, मैं आज जॉब एक कंपनी में कर रहा हूँ, कल को दूसरी कंपनी में जॉब करूंगा, परसों को तीसरी में, तो हम क्या कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं। स्विच में क्या है, nesting if else and switch. अब इफ एल्स, जहां पर सिर्फ मेरे पास दो या दो से तीन, तीन कंडीशन हो, वहां पे किसका यूज करूंगा मैं, इफ एल्स का करूंगा। और जहां पर मेरे पास अनगिनत कंडीशंस हो वहां पर कौन सा का यूज करूंगा, स्विच का यूज करूंगा। आ गया इस यूनिट का समझ। नेक्स्ट यूनिट देखते हैं। अब लूप और एरेज, डेटा को चलाने के लिए एक टेबल बनानी है। टेबल क्या होती है, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। तो क्या एक टेबल चल रही है। अब टेबल मुझसे दो की लिखवा लो, पांच की लिखवा लो, दस की लिखवा लो, मैं कह रहा हूं वन ट्वेंटी एट की टेबल लिख के दिखा। नहीं है ना याद, नहीं है। कंप्यूटर से कहा वन ट्वेंटी एट की टेबल लिखे, एकदम लिख देगा। तो क्या है, उसका भी मैं कोड दिखाऊंगा आपको कैसे बनेगी टेबल। टेबल बनाना भी सीखेंगे, हर चीज सीखेंगे, पूरा डिस्क्रिप्शन में सीखेंगे। उसके बाद क्या आते हैं हम, एरेज पे आते हैं। कंप्यूटर जो डेटा स्टोर करता है वो किस में करता है, डेटाबेस में करता है। बट डेटाबेस के लिए हमें पूरा कोड बनाना पड़ता है, डेटाबेस से कनेक्टिविटी बनानी पड़ती है। इसके अलावा दूसरी चीज़ होती है एरेज। एरेज में हम डेटा स्टोर करते हैं। अब डेटा स्टोर करने कई प्रकार होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं एक इंटीजर नंबर टाइप का डेटा, अब नंबर भी दो प्रकार का हो गया दोस्तों, एक हो गया इंटीजर, एक हो गया फ्लोट। सर क्या मतलब इंटीजर और फ्लोट में? अगर नंबर है सिंगल डिजिट और टू डिजिट, सिंगल डिजिट और two digit, three digit, four digit, तो ये आते हैं इंटीजर में। दूसरा आते हैं फ्लोट नंबर। फ्लोट क्या, जो डेसिमल के बाद वाले नंबर हो, डेसिमल वाला नंबर जो होगा वो क्या कहलाएगा, वो आएगा फ्लोट में। ठीक है दोस्तों। इसके बाद तीसरी चीज आती है, क्या आपको बताया, सब पढ़ेंगे, टेंशन ना लो, वो भी पढ़ेंगे। बुलियन, बुलियन क्या होता है, हेक्साडेसिमल, बाइनरी डेसिमल, सब चीजें सिखाई जाती है। तो ये आ गई आपकी तीसरी यूनिट जिसमें आप पढ़ेंगे ये चीजें। ठीक है, चौथी यूनिट पे चलते हैं। चौथी unit, introduction types of functions. अब क्या क्या, अभी तक तो मैं लूप से चल रहा था, अब क्या है, रोज का काम है, रोज करना ना, सुबह उठ के घंटा ही बजाना का काम है जो है, इन्हें क्या कर दिया, इन्हें कन्वर्ट कर दिया मैंने फंक्शन, बॉडी का फंक्शन। अब दिल को रोज थोड़ी बताते होंगे कहा धड़क ले भाई, कल मत धड़किए, परसों को उसके लिए धड़कना, तो ये नहीं ना, फंक्शंस बना दिए हैं उसके ही जरिए धड़क रहा है। फोर्थ यूनिट में क्या देखेंगे, फंक्शंस के बारे में देखेंगे, काम कर रहे हैं, उसका एक फंक्शन बना देंगे। फॉर एग्जांपल टेबल का एक फंक्शन है, कोई भी यूजर अगर आके नंबर डाले तो उस फंक्शन को क्या कराना है, काम कराना है। चौथी चीज हो गई फंक्शंस। और फिर क्या है, सर्चिंग एंड सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स। अब क्या है, एल्गोरिथम के टाइप होते हैं, एक सर्चिंग होती है और एक सॉर्टिंग होती है। सर्चिंग की दो होती है, लीनियर सर्च और बाइनरी सर्च। सब पढ़ाऊंगा, सब पता है लीनियर सर्च में कैसे करेंगे, बाइनरी में कैसे करेंगे, सॉर्ट कैसे करेंगे। सॉर्टिंग के एल्गोरिथम देखो, बबल सॉर्ट, इंसर्शन सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट, तीनों पढ़ेंगे। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इंटरव्यू में बहुत पूछी जाती है, इसका एक टॉपिक है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी।
ये चीज़ भी आपको पढ़ाऊंगा कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैसे होती है, कैसे निकलती है। उसके बाद हम चलते हैं अपना लास्ट यूनिट नंबर फाइव। यूनिट फाइव क्या है, इसके अंदर हम पढ़ेंगे बेसिकली यूनिट में क्या होता है, लास्ट में पॉइंटर्स, मेमोरी को पॉइंट करना। पॉइंटर्स दो तरीके के होते हैं, जो एड्रेस को और मेमोरी को पॉइंट करते हैं। तो जब हम फिफ्थ यूनिट में पढ़ेंगे तो हम पॉइंटर्स के बारे में पढ़ेंगे। डायनेमिक मेमोरी दो तरीके की मेमोरी होती है, क्या होती है स्टैटिक मेमोरी, ये क्या है, दो बलाओं का नाम बोल दिए क्या। डायनेमिक मेमोरी का मतलब ये कि जिसमें आप स्पेस को कम और ज़्यादा कर सकते हो। आजकल हर जगह डायनेमिक मेमोरी, तो डायनेमिक मेमोरी को आप कम और ज़्यादा कर सकते हो, उस मेमोरी को आप कम ज़्यादा नहीं कर सकते। फाइल के operations, defining and calling macros, commands, line argument, arguments कैसे करते हैं, ये सब पांच यूनिट का आपका सिलेबस है। कैसा लगा आपको फाइव यूनिट्स का सिलेबस समझ, प्लीज़ बताइएगा। और इसके बाद लास्ट जो इम्पोर्टेंट पार्ट हमारा है, thank you for watching guys, have a nice day.